Jammu-Kashmir में अनुच्छेद 370 हटाने को लेकर BJP का आज से देशव्यापी अभियान। संपर्क अभियान के जरिए देश के आम और खास लोगों से पार्टी के नेता और कार्यकर्ता करेंगे संपर्क, वजह और फायदे समझाएंगे। MQM नेता अल्ताफ हुसैन ने खोली इमरान खान की पोल, कहा पाकिस्तान की फौज और ISI आतंकियों को ट्रेनिंग देकर कश्मीर में भेज रही, पाकिस्तान में मुहाजिरों का जीना मुहाल।
स्विस बैंक में जमा भारतीयों के पैसों की जानकारी अब गोपनीय नहीं रहेगी। आज स्विस बैंक भारतीय खाता धारकों के नाम को करेगा सार्वजनिक।
आज से टैक्स डिपार्टमेंट के पास होगा ऐसे खातों का डेटा। विदेश में भारतीयों के 34 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कालाधन होने का अनुमान। नियमों को रौंदते हुए गाड़ी चलाने वाले सावधान, आज से देश भर में लागू हो रहे हैं भारी जुर्माने वाले नए ट्रैफिक नियम। ऑनलाइन ट्रेन टिकट पर भी आज से देने होंगे ज्यादा पैसे।
आज से पूरे देश में लागू हुआ नया मोटर व्हीकल एक्ट। ट्रैफिक नियम तोड़ने पर देना पड़ेगा 10 गुना से ज्यादा जुर्माना। नए मोटर व्हीकल एक्ट में बगैर सीट बेल्ट कार चलाने पर लगेगा 1000 रुपए का जुर्माना। पहले लगता था 100 रुपए जुर्माना। रेड लाइट जंप करने पर जुर्माने की राशि को 1000 रुपए से बढ़ाकर 5000 रुपए कर दिया गया। शराब पीकर गाड़ी चलाने पर 1000 की जगह देना पड़ेगा 10,000 रुपए का जुर्माना। हेलमेट नहीं पहनने पर जुर्माना 100 रुपए से बढ़ाकर 500 रुपए कर दिया गया है। दूसरी बार बगैर हेलमेट पकड़े जाने पर जुर्माना 1500 देना होगा। यातायात नियम तोड़ते हुए अगर नाबालिग पकड़ा गया तो कार के मालिक या फिर उसके गार्जियन पर लगेगा 25,000 का जुर्माना। गाड़ी का रजिस्ट्रेशन भी हो सकता है रद्द। ऑनलाइन नॉन एसी टिकट 20 रुपए और एसी टिकट 40 रुपए हुआ महंगा। यूपीआई और भीम ऐप से टिकट बुक करने पर नॉन एसी 10 रुपए और एसी चार्ज 20 रुपए देने पड़ेंगे। आज से किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस से एक साल में 1 करोड़ रुपए से ज्यादा रुपए की निकासी पर देना होगा टैक्स, लगेगा 2% TDS। GST से पहले बकाया पुराने टैक्स विवाद को निपटाने के लिए केंद्र सरकार की स्कीम आज से शुरू। 31 दिसंबर तक निपटा सकते हैं अब अपना पुराना टैक्स, नहीं देनी होगी पेनाल्टी।
गृह मंत्री अमित शाह आज जाएंगे महाराष्ट्र के सोलापुर, महाजनादेश यात्रा का करेंगे रोड शो। दिग्विजय सिंह ने मध्य प्रदेश के भिंड में दिया विवादित बयान, कहा बजरंग दल और बीजेपी आईएसआई से पैसा ले रहे हैं।
चारा घोटाले में सजा काट रहे लालू यादव की तबीयत हुई खराब। शनिवार को तेजस्वी यादव ने रिम्स में की पिता लालू यादव से मुलाकात। सुनंदा पुष्कर की मौत के मामले में बढ़ सकती शशि थरूर की मुश्किलें। दिल्ली पुलिस की कोर्ट से मांग, खुदकुशी के लिए उकसाने और अत्याचार की धाराओं के तहत चले केस।
एनआरसी की फाइनल लिस्ट आने के बाद कांग्रेस ने किया सरकार से सवाल, कहा कहां गया 50 लाख घुसपैठियों वाला दावा, किसी भी नागरिक के साथ ना हो अन्याय, ओवैसी ने भी साधा निशाना। असम के बाद पश्चिम बंगाल में भी एनआरसी लागू करने की मांग, पश्चिम बंगाल बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष ने कहा बंगाल में भी लागू करेंगे एनआरसी। यूपी के सीएम योगी का जनता से सवाल, सरकार के अभियानों से जुड़ने में क्यों है परहेज, कहा देश के युवाओं को आर्थिक स्वावलंबी बनाना है सरकार का लक्ष्य, सिर्फ डिग्री हासिल करना नहीं होना चाहिए पढ़ाई का मकसद।
बिहार के फारबिसगंज में पलटा रिफाइंड तेल भरा टैंकर, स्थानीय लोगों ने लूट लिया लाखों रुपए का तेल। झारखंड के देवघर में अंगदान महादान को लेकर महिलाओं ने की जागरूकता अभियान की शुरुआत, चौराहे पर अंगदान के लिए लोगों को किया प्रेरित।
राजस्थान के हनुमानगढ़ में कार से 14.5 लाख की नकदी से भरा बैग चोरी, दो अज्ञात युवकों ने बैग को कार से निकाला, कारोबारी ने संगरिया थाने में दर्ज कराई शिकायत, सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपियों की तलाश जारी। हरियाणा के गुरुग्राम से रेप का सनसनीखेज मामला, छठी क्लास में पढ़ने वाले नाबालिग लड़के पर 6 साल की लड़की के साथ रेप का आरोप, नाबालिग के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज। हरियाणा में फतेहाबाद के सरकारी स्कूल में एक छात्र ने साथी छात्र पर किया चाकू से हमला, बचाने आए दो और साथियों को भी बनाया निशाना, मामले की जांच में जुटी पुलिस। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में 28 साल के चचेरे भाई पर 15 साल की चचेरी बहन से रेप का आरोप, पीड़ित मानसिक रूप से कमजोर, पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज, आरोपी गिरफ्तार। महाराष्ट्र के धुले के पास शिरपुर में केमिकल फैक्ट्री में धमाका, हादसे में 13 लोगों की मौत, 65 लोग घायल, फैक्ट्री के 6 बॉयलर में से 4 फटे। मध्य प्रदेश के बड़वानी में बच्चा चोरी की अफवाह के बाद दिल्ली के एक परिवार से मारपीट, पीड़ितों ने मुश्किल से भीड़ से बचकर खुद की जान बचाई, मामला दर्ज, जांच में जुटी पुलिस। छत्तीसगढ़ में बस्तर पुलिस की बड़ी कामयाबी, 3 अलग अलग जगहों से जब्त किया 970 किलोग्राम गांजा, मामले में 6 आरोपी भी गिरफ्तार। छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में पति से छुटकारा पाने के लिए पत्नी ने रची साजिश, पति की कार में नक्सली पर्चे डाले, कुछ जगहों पर नक्सलियों के बैनर लगवाए, पुलिस ने आरोपी महिला, उसके कथित प्रेमी और दूसरे सहयोगी को किया गिरफ्तार। गोपालगंज में ठेकेदार को जिंदा जलाकर मारने के मामले में सियासत तेज, इंजीनियर गैंग की रिश्वतखोरी का वीडियो सामने आने के बाद विपक्ष ने मामले को बताया गंभीर, उठाई जांच की मांग। राजस्थान के अलवर में एक बार फिर मॉब लिंचिंग, भीड़ ने युवक पर किया जानलेवा हमला, गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती। यूपी के सहारनपुर में संपत्ति विवाद के बाद दो गुट आपस में भिड़े, हिंसक झड़प में कई लोग घायल, पूरा झगड़ा सीसीटीवी में रिकॉर्ड।
यूपी के पीलीभीत में बेखौफ ग्राम प्रधान ने कराई गांव के ही एक युवक की पिटाई, गले में चप्पलों की माला पहनाकर पूरे गांव में घुमाया। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने आरोपी ग्राम प्रधान को किया गिरफ्तार।
राजस्थान के भीलवाड़ा में रिहायशी इलाके में घुसे एक तेंदुए को पकड़ा गया। रेस्क्यू किए गए तेंदुए को बाद में जू में ले जाया गया। यूपी के बुलंदशहर में लोगों ने जान पर खेलकर रस्सी की मदद से एक मगरमच्छ को पकड़ा। कई दिनों से था दहशत का माहौल। वन विभाग की टीम ने मगरमच्छ को नदी में छोड़ा। तकनीकी खराबी की वजह से घंटों शंघाई एयरपोर्ट पर फंसा रहा एयर इंडिया का विमान। लाइट बंद होने और एसी नहीं चलने से फ्लाइट में बैठे यात्रियों को हुई भारी परेशानी।
अमेरिका ने एंटी मिसाइल थाड का किया परीक्षण, अमेरिकी रक्षा विभाग ने जारी किया वीडियो। फ्रांस की राजधानी पेरिस में शनिवार रात को एक शख्स ने राहगीरों पर चाकू से किया हमला। हमले में एक की मौत, 6 गंभीर रूप से घायल। ब्रेग्जिट से पहले संसद को निलंबित करने के खिलाफ ब्रिटेन की सड़कों पर प्रदर्शन। लोगों ने संसद को बहाल कर उसमें ब्रेग्जिट प्रस्ताव पर चर्चा कराने की मांग की।
इंटरनेट सनसनी और एक नई बॉलीवुड सिंगर रानू मंडल ने कहा कि उनके जीवन की कहानी है बहुत लंबी, उनके जीवन की कहानी पर बन सकती है एक फिल्म।
संजय दत्त इन दिनों अपनी फिल्म प्रस्थानम को लेकर चर्चा में है। प्रमोशन के सिलसिले में प्रस्थानम की स्टार कास्ट जयपुर पहुंची। ये फिल्म 20 सितंबर को होगी रिलीज। पंकज त्रिपाठी की एक और फिल्म मिमी का भी पोस्टर जारी। दिनेश विजान की फिल्म में पंकज एक्ट्रेस कृति सेनन के साथ आएंगे नजर। कृति और पंकज त्रिपाठी दोनों ने सोशल मीडिया पर फिल्म के पोस्टर साझा किए।
सुपरस्टार अमिताभ बच्चन एक ट्वीट के जरिए मजेदार अंदाज में दिया पानी बचाने का संदेश। लघुशंका से मुक्त होकर आप अक्सर उतना ही पानी उपयोग में लाते हैं जितना आप दीर्घ शंका में उपयोग करते हैं। मुंबई के सबसे रईस जीएसबी के गणपति पंडाल में आ चुके हैं बप्पा। इस बार गणपति बप्पा का 20 करोड़ रुपए के गहनों से श्रृंगार, करीब 267 करोड़ रुपए का है बीमा। मुंबई में गणेशोत्सव के दौरान 10 दिनों तक ट्रैफिक व्यवस्था बदल दी गई है। 56 सड़कों को वन वे ट्रैफिक के लिए खुला जाएगा। कार पार्किंग पर पूरी तरह है रोक। दार्जिलिंग में गणेश प्रतिमा की मांग को देखते हुए दिन रात मूर्तियां बनाई जा रही हैं। पिछले कुछ सालों से दार्जिलिंग में बढ़ रहा गणेश पूजा का कल्चर। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में गणपति की मूर्तियों की जमकर हो रही खरीदारी। बढ़ती मांग को देखते हुए महाराष्ट्र से काफी तादाद में मूर्तियां मंगवाई गई। जयपुर के श्वेत सिद्धि विनायक मंदिर में मोदकों की झांकी सजाई गई। मोदकों का लगाया गया भोग। वैदिक मंत्रोच्चार के साथ भगवान को मोदक चढ़ाए गए। मध्य प्रदेश के रायसेन में कलाकारों ने बप्पा की इको फ्रेंडली गणपति तैयार की। तुलसी, गेंदा, मोगरा, गुलाब जैसे कई फूलों के बीजों को मूर्ति में रखा है ताकि विसर्जन वाले दिन लोग इसे घर के गमले में ही कर सके विसर्जित।
राजस्थान के श्री गंगानगर में गणेश चतुर्थी के मौके पर बनाए मिट्टी के गणपति। 2500 से अधिक मिट्टी की बनाई गणेश प्रतिमाएं। इको फ्रेंडली गणेश चतुर्थी मनाने पर जोर।
बॉलीवुड सितारों ने मुंबई के महिम बीच पर चलाया सफाई अभियान। सुजैन खान, नोरा फतेही, राधिका मदान, नेहा धुपिया समेत कई बॉलीवुड हस्तियां हुई शामिल।